Hello everyone, this is Diksha Rathore and welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम मानव विकास की जो अवस्थाएं हैं, स्पेशली जिनका अध्ययन किया जाता है, शैशवावस्था, बाल्यावस्था और किशोरावस्था का। तो आज के इस वीडियो में हम शैशवावस्था की जो मतलब विशेषताएं हैं और शिक्षा का क्या स्वरूप है, तो हम पूरी तरह से आपको अच्छे से समझाएंगे। ये आज की वीडियो में यही एक टॉपिक कवर होगा शैशवावस्था के बारे में। काफ़ी क्वेश्चन आपके इस टेट एग्ज़ाम में इससे पूछे जाएंगे, तो आपको ये वीडियो पूरा देखना है और वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो शुरू कर लेते हैं। देखिए, सबसे पहले आपको बता देती हूँ, शैशवावस्था जो होती है, ठीक है, आ, मतलब चार अवस्थाएं होती है ना, शैशवावस्था, बाल्यावस्था, किशोरावस्था और प्रौढ़ावस्था। लेकिन मेनली जो है अध्ययन किया जाता है शैशवावस्था, बाल्यावस्था और किशोरावस्था का। शैशवावस्था की जो आयु होती है ये होती है जन्म से पाँच या छः वर्ष। कहीं पर आपको पाँच वर्ष तक मिलेगी, कहीं पर आपको छः वर्ष तक मिलेगी। तो शैशवावस्था की जो आयु होती है वो जन्म से पाँच या छः वर्ष तक की आयु को कहते हैं शैशवावस्था, ठीक है। और यहाँ मैंने आपको जो है एक तरीके से समझाया हुआ है कि शैशवावस्था जो है इसको खिलौनों की आयु कहा जाता है, ठीक है। एक चीज़ और, ये मैं पहले आपको पूरी तरह से समझा देती हूँ, फिर आप इसको या तो उतार सकते हो या आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो। खिलौनों की आयु अगर एग्ज़ाम में पूछा जाए किसको कहा जाता है खिलौनों की आयु, तो ये शैशवावस्था को कहा जाता है, या हम कह सकते हैं पूर्व बाल्यावस्था। जो बाल्यावस्था से पहले की अवस्था होती है ना, ये शैशवावस्था में ही आती है। तो पूर्व बाल्यावस्था होती है जो पहले बाल्यावस्था से पहले की अवस्था होती है। खिलौनों की आयु या तो अगर आंसर्स में आता है शैशवावस्था तो आप उसको टिक करोगे, अदरवाइज आप टिक करोगे पूर्व बाल्यावस्था को, यानी बाल्यावस्था से जो पहले की अवस्था होती है, ठीक है। सीखने का आदर्श काल, सीखने का आदर्श काल जो है शैशवावस्था को कहा गया है। जन्म से पाँच या छः वर्ष की अवस्था, जिस मैंने आपको बताया है, पाँच या छः वर्ष की अवस्था जो है शैशवावस्था कहलाती है। अनुकरण एवं दोहराने की प्रवृत्ति, यानी इस आ, मतलब इस आयु में बच्चा क्या करता है, अनुकरण करता है और दूसरों को देखकर वो सीखता है और दोहराता है उस चीज़ को, इमिटेशन करना। इस काल में बच्चों का समाजीकरण होता है, ठीक है। अगर पूछा जाए कि समाजीकरण किस काल में होता है तो शैशवावस्था में होता है, ठीक है। ये तीन पॉइंट हो गए आपके। अगला जो है भाषा सीखने का सर्वोत्तम जो अवस्था है, भाषा सीखने की सर्वोत्तम अवस्था कौन सी है, तो ये कौन सी है, शैशवावस्था। मैं शैशवावस्था के बारे में बात कर रही हूँ, तो ये पॉइंट आप याद रख लीजिएगा। एग्जाम में ऐसे पूछा जा सकता है कि भाषा सीखने की सर्वोत्तम अवस्था क्या है, कौन सी है, या अनुकरण एवं दोहराने की प्रवृत्ति किस अवस्था में बच्चा करता है, तो इस तरीके से, ठीक है। ये पॉइंट्स आपको अच्छे से याद रख लेने हैं। भावी जीवन की आधारशिला, भावी जीवन की आधारशिला जो है वो कौन सी अवस्था है? तो ये आपकी है शैशवावस्था। ठीक है, पहले मैं आपको ये समझा देती हूँ, फिर मैं आपको अच्छे से डिफाइन करूँगी। जीवन का काल सबसे महत्वपूर्ण अवस्था बताया गया है। कौन सी अवस्था को? शैशवावस्था को। अतार्किक चिंतन की अवस्था, अतार्किक चिंतन की अवस्था जो है किस अवस्था को कहा गया है? शैशवावस्था को। ठीक है डियर, तो ये मैंने आपको क्लियरली बताया है, ये पॉइंट्स आप अच्छे से याद रख लेना। इस अवस्था में शिशु का विकास जो है भागों में होता है। ठीक है, इस अवस्था में शिशु का जो डेवलपमेंट होता है वो पार्ट्स में होता है। जैसे कि जन्म से तीन वर्ष तक बच्चों का शारीरिक और मानसिक विकास जो है तेज़ी से होता है। तीन वर्ष तक बच्चों का जो फिजिकल और मेंटल डेवलपमेंट है ना वो तेज़ी से होता है। ठीक है, ये भी आप अच्छे से याद रख लेना। अब मैं थोड़ा आपको क्लियर कर देती हूँ। देखिए, शैशवावस्था को बालक का निर्माण काल कहा जाता है। ठीक है, बच्चे का निर्माण होता है। ये अवस्था जो है जन्म से पाँच या छः वर्ष तक मानी जाती है। ठीक है, पहली तीन वर्ष तक की जो अवस्था होती है, ठीक है, जन्म से तीन वर्ष तक की जो अवस्था होती है उसको हम पूर्व शैशवावस्था कहते हैं। पूर्व शैशवावस्था या, याद कर लीजिएगा। और तीन से पाँच वर्ष की जो अवस्था होती है उसको उत्तर शैशवावस्था कहते हैं। जन्म से तीन वर्ष तक की अवस्था को पूर्व शैशवावस्था, तीन से पाँच वर्ष की आयु तक जो है हम उत्तर शैशवावस्था कहते हैं। ठीक है डियर। और एक मनोवैज्ञानिक थे न्यूमैन, उन, उन्होंने कहा था कि पाँच वर्ष तक की अवस्था जो है शरीर और मस्तिष्क के लिए जो है बड़ी ग्रहणशील होती है, ये जो अवस्था होती है। ठीक है, तो ये आपको अच्छे से याद रख गया होगा। ये शैशवावस्था जो है मानव विकास की अवस्था है। ठीक है डियर, क्योंकि पहली अवस्था कौन सी होती है? गर्भावस्था होती है, जिसमें आपका जो शरीर है बच्चे का वो कंप्लीट बनता है, उसके बाद ही शैशवावस्था आती है। लेकिन अगर हम अध्ययन की बात करें, विकास की में जो अध्ययन किया गया है वो शैशवावस्था, बाल्यावस्था और किशोरावस्था का किया गया है। ठीक है, आगे मैं आपको समझाती हूँ शैशवावस्था की विशेषताएं कौन सी हैं। तो सबसे पहली जो विशेषता है वो है शारीरिक विकास, यानी शैशवावस्था के प्रथम तीन वर्ष जो होते हैं उसमें बच्चे का फिजिकल डेवलपमेंट फास्ट होता है, उसके वेट में, उसकी लंबाई में वृद्धि होती है। ठीक है, मानसिक विकास, शिशु की मानसिक क्रियाएं जैसे बच्चे का ध्यान, उसकी कल्पना करने की जो पावर है, या उसकी जो सोच है, या उसका जो मतलब हम कह सकते हैं उसकी जो फीलिंग्स हैं उसमें भी तीव्रता होती है, यानी फास्ट डेवलप होता है। ठीक है, इस अवस्था में बच्चा अपरिपक्व होता है, यानी इनमैच्योर होता है। ठीक है, क्योंकि वो अभी परिपक्व नहीं हुआ होता। दोहराने की प्रवृत्ति होती है बच्चे में, बच्चा दोहराता है, अनुकरण करता है, अपने माता पिता को देखकर, अपने भाई बहन को देखकर, है ना, उसी व्यवहार का अनुकरण करता है। सीखने में उत्सुकता होती है बच्चे में, यानी जिज्ञासा होती है कि आसपास क्या हो रहा है, और मतलब वो अपने खिलौनों को फर्श पर फेंक देता है, फिर उस पार्ट्स को क्या करता है वो अलग-अलग कर देता है, फिर उनको जोड़ता है। तो ये बच्चे में उत्सुकता होती है, ठीक है। सीखने में उत्सुकता तो होती है, साथ में जिज्ञासा प्रवृत्ति होती है, हर चीज़ को देखने का, कौन काम कैसे होता है, ये कैसे होता है, बारिश कैसे होती है, है ना। ये इस तरह से क्वेश्चन भी आपसे पुट करते होंगे बच्चे। छोटे बच्चे ऐसे ही होते हैं, क्यूरियोसिटी इनमें होती है, दूसरों पर डिपेंड होते हैं बच्चे, है ना। जन्म के समय जो है वो इस स्थिति में होते हैं, यानी मतलब वो जब भोजन भी करते हैं तो इतने वो होते हैं बच्चे कि दूसरों पर डिपेंड होते हैं, क्योंकि दूसरे ही उनको नहलाते हैं, खाना खिलाते हैं। तभी तो कहते हैं माँ बाप जो है किस तरह से बच्चे की केयर करते हैं, है ना। तो बच्चे जो है ऐसा तो नहीं है कि जन्म होते ही वो अपने आप सेल्फ डिपेंड हो जाते हैं ना, दूसरों पर डिपेंड होते हैं ना वो, इस तरीके से। तो देखिए ये पॉइंट्स ना आप अच्छे से याद कर लीजिएगा, ठीक है। आप इसको नोट डाउन भी कर सकते हो और इस तरह से आप जो है स्क्रीनशॉट ले सकते हो। मैं एक बार ये आपको दिखा देती हूँ, आप यहाँ पर अभी आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो। ये मैंने आप यहाँ पर मैं पेज एक बार सेट कर लेती हूँ, अब आप इसका जो है स्क्रीनशॉट ले सकते हो, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अब इस पेज का भी आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो। अब आगे बढ़ते हैं डियर, अगला जो पॉइंट है अपने लोगों से प्रेम करना, यानी उसके जो घर के मेंबर होंगे ना उनको देखकर वो ज़्यादा जो है खुश होता है। अगर दूसरा व्यक्ति उनको ले लेता है तो क्या करता है वो रोने लगता है, है ना। इस तरीके से ही होता है ना, वो खुद के लोगों से ज़्यादा प्रेम करता है कंपैरिजन टू अदर जो मेंबर्स हैं। संवेगात्मक व्यवहार का प्रदर्शन, यानी जब उसको गुस्सा आता है तो वो रोता है और अगर उसको अच्छा लगता है तो वो खुश होता है। तो इस तरह से वो संवेगात्मक व्यवहार का प्रदर्शन दिखाता है। ओके, अगला पॉइंट है नैतिक भावना का विकास, यानी बच्चे में नैतिक भावना का, आपको पता है शैशवावस्था में बच्चे में मोरालिटी नहीं होती, उसको अच्छी बुरी आदतों का ज्ञान नहीं होता है, वो उन्हीं काम को करता है जिसको जिसको करके उसको खुशी मिलती है, है ना। तो नैतिक भावना का विकास जो है उसके बाद होता है। काम प्रवृत्ति, यानी वो जो है वो शुशु करके वो खुश होता है इस तरीके से, है ना। मल त्यागना इस तरीके से ये होता है काम प्रवृत्ति। अब क्योंकि बच्चे में यौन प्रवृत्ति नहीं होती, वो तो किशोरावस्था में होती है। काम प्रवृत्ति ये अलग मैटर पर है, मलमूत्र त्याग कर उसको खुशी होती है, तो इस तरीके से, ठीक है। मूल व्यवहार, वो बेसिक व्यवहार करता है, मतलब इस तरीके से व्यवहार वो करता है जैसे छोटे बच्चे होते हैं, अगर उनको कोई बाहर ले जाते हैं तो वो क्या करता है, वो भी सोचता है कि हाँ मुझे लेकर जाओ बाहर, है ना। गोद में रहना उसको ज़्यादा पसंद होता है और अगर उसको कोई चीज़ नहीं मिलती है तो वो रोने लगता है। इस तरीके से वो बेसिक काम करता है और अगर उसको डराएं तो, तो डर जाता है बच्चा। शैशवावस्था ऐसी ही होती है।
है ना। सामाजिक भावना का विकास जो है वो इसी स्टेजेस में होता है, ठीक है, सामाजिक भावना का विकास। तो ये थी शैशवावस्था की जो विशेषताएं हैं। अब अगर हम ये पढ़ें कि शैशवावस्था में बच्चों को किस तरह से हम ट्रीट करें, किस तरह से हम उनको पढ़ाएं, यानी शिक्षा का स्वरूप कैसा हो, तो मानसिक क्रियाओं के अवसर कि बच्चों को इस तरह से पढ़ाना चाहिए ताकि बच्चे की जो मेंटल एक्टिविटी है उसके लिए बच्चे को अपॉर्चुनिटी मिले, है ना। मानसिक क्रियाओं के अवसर जो है बच्चों को ज़्यादा से ज़्यादा जो है मिलने चाहिए ताकि बच्चे जो है ज़्यादा से ज़्यादा अपना मेंटल एक्टिविटीज़ करें और उसका जो है मेंटल डेवलपमेंट हो। क्लियर। पालन पोषण यानी उचित वातावरण उसको मिलना चाहिए, घर का वातावरण कैसा है, न्यूट्रिशंस उसका कैसा है, है ना। तो मतलब शिशु जो है अपने डेवलपमेंट के लिए उसको एक पीसफुली इन्वायरमेंट, एक सिक्योर इन्वायरमेंट वो चाहता है, घर का भी और विद्यालय का भी। तो इस तरह का इन्वायरमेंट जो है बच्चों के लिए हमें रखना चाहिए। व्यक्तिगत विभिन्नता, इंडिविजुअल डिफरेंसेस होते हैं, हर बच्चे को ध्यान में रखकर जो है उनको पढ़ाना चाहिए, ठीक है डियर। व्यक्तिगत विभिन्नता जो है इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इंडिविजुअली जो है हर बच्चे को ध्यान में रखना चाहिए। वार्तालाप के अवसर देने चाहिए बच्चों को, ज़्यादा से ज़्यादा उनसे बात करनी चाहिए ताकि बच्चे डिस्कशन करें, है ना। वार्तालाप के अवसर जो है जब बच्चों को मिलेंगे तभी वो बच्चा खुलेगा, नहीं तो हेजिटेशन प्रॉब्लम उसको होगी। तो वार्तालाप के अवसर जो हैं मिलने चाहिए। करके सीखने को महत्व, यानी लर्निंग बाय डूइंग। जब बच्चों से खुद ज़्यादा हम कार्य करने को देंगे, उनके अनुसार कार्य करके हम उनको शिक्षा देंगे, उनको इंडिपेंडेंट रखेंगे, लर्निंग बाय डूइंग डूइंग के माध्यम से बच्चे को जो अगर हम पढ़ाएंगे तो बहुत ही बेनिफिशियल होता है। जिज्ञासा की संतुष्टि, यानी बच्चे की जो भी क्यूरियोसिटी है, एक तरह के बच्चे जो है आपसे क्वेश्चन पुट करते हैं तो उनकी क्यूरियोसिटी को उसी वक्त जो है शांत करना चाहिए। उसके माता पिता हो चाहे उसमें उसके टीचर्स हों, उसके प्रश्नों के उत्तर देकर जो है उनकी क्यूरियोसिटी को सेटिस्फाई करने का जो है प्रयत्न करना चाहिए, ठीक है। अगला है अच्छी आदतों का विकास, यानी अच्छी आदतों का विकास उनमें करना है। आपको पता है शिशु क्या होता है, अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए वो दूसरों पर डिपेंड रहता है, है ना, डिपेंड रहता है। वो दूसरों पर डिपेंड के साथ साथ जो है वो चाहता है कि उसका काम जो है दूसरे करें। लेकिन डियर अगर हम बच्चों में अच्छी आदतों का निर्माण करेंगे, उसके साथ साथ हम बच्चों को सच बोलना सिखाएंगे, आपको बड़ों का आदर कैसे करना है और टाइम पर काम कैसे करना है, तो इस तरह से हम उनमें अच्छी आदतों का निर्माण कर सकते हैं। और कई बार बच्चे जो हैं ज़्यादा ही डिपेंड हो जाते हैं, स्कूल से आते हैं वो अपनी सॉक्स फेंक देते हैं, है ना, कि भी उनकी मम्मा ही इनको जो है रखेगी, उनके बैग वो आते ही फेंक देते हैं, अपना गिलास जो है वो उठाना नहीं होता है। मतलब ये छोटी छोटी बेसिक नीड्स होती हैं डियर, ये बेसिक मैनर्स होते हैं जो बच्चों को सिखाने चाहिए, यानी उनमें अच्छी आदतों का निर्माण करना, स्कूल में भी हो चाहे घर में भी हो।
ठीक है। और एक चीज़ और डियर, उनको जो है पिक्चर्स के माध्यम से, स्टोरीज़ के माध्यम से जो है उनको पढ़ाना चाहिए। खेल द्वारा शिक्षा उनको देनी चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा एक्टिविटी उनको करानी चाहिए। और आत्मनिर्भरता का विकास उनमें करना है, यानी सेल्फ डिपेंडेंट से बच्चों को क्या होता है, वो खुद सीखते हैं, खुद काम करते हैं, ठीक है। उनको मॉरल वैल्यूज़ जो है उनको दे दीजिए, देनी चाहिए, ठीक है डियर। और संगीत का स्थान होना चाहिए, यानी बच्चों को जो है संगीत के माध्यम से भी शिक्षा देनी चाहिए। तो ये शैशवावस्था में शिक्षा का स्वरूप है, तो ये भी आप पॉइंट आपने अच्छे से याद रख लिया होगा। अगला पॉइंट जो है, ये मनोवैज्ञानिकों ने अपनी अपनी डेफिनेशन दी थी शैशवावस्था के बारे में। एडलर जो कहते थे कि शिशु के जन्म के कुछ समय बाद ही ये निश्चित किया जा सकता है कि उसका भविष्य में उसका क्या स्थान होगा। तो ये जो डेफिनेशन दी थी ना, ये एडलर ने दी थी। अगर एग्ज़ाम में पूछा जाए ये इस डेफिनेशन के बारे में तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है, ये डेफिनेशन दी थी एडलर ने। सिगमंड फ्रायड ने कहा था कि शिशु में काम प्रवृत्ति, एक बात याद रखना, जहाँ पर भी काम प्रवृत्ति आती है तो वहाँ पर सिगमंड फ्रायड का नाम आता है। तो इन्होंने कहा था शिशु में काम प्रवृत्ति बहुत प्रबल होती है, पर वयस्कों की भांति उसकी अभिव्यक्ति नहीं होती, यानी वो अभिव्यक्त नहीं कर पाता है, लेकिन उनमें काम प्रवृत्ति जो है बहुत प्रबल होती है। रॉस ने कहा था कि शिशु जो है कल्पना का नायक है, अतः उसका जो है भली प्रकार निर्देशित अपेक्षित है। तो ये डेफिनेशन दी थी शिशु के बारे में रॉस ने। अगला जो पॉइंट है, रूसो कहते थे बालक के हाथ, पैर व नेत्र उसके प्रारंभिक शिक्षक है, इन्हीं के द्वारा वह ही जो है याद और पहचान कर सकता है, ठीक है। इन्हीं के द्वारा वह पाँच वर्ष में क्या कर सकता है, पहचान और याद कर सकता है। तो ये डेफिनेशन दी थी रूसो ने। स्ट्रेंग कहते थे कि जीवन के प्रथम दो वर्षों में बालक अपने भावी जीवन का शिलान्यास करता है। ये किसने कहा था? ये डेफिनेशन दी थी स्ट्रेंग ने। ब्रिजेस कहते थे दो वर्ष की उम्र तक बालक में सभी जो है लगभग सभी संवेगों का विकास हो जाता है। तो ये डेफिनेशन दी थी ब्रिजेस ने, ठीक है डियर। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट ये डेफिनेशन है, तो आप इसको याद रख लेना, ठीक है। और एक डेफिनेशन जो है डियर यहाँ पर छूट गई है, फ्रायड की एक और डेफिनेशन थी कि मतलब मनुष्य को जो कुछ भी बनना होता है वह जो है चार पाँच वर्षों में बन जाता है। ये डेफिनेशन दी थी फ्रायड ने, सिगमंड फ्रायड ने, ठीक है। ये डेफिनेशन थी और मोस्टली एग्जाम में पूछी भी जाती है। तो ये सब मैंने आपको क्लियर कर दिया है, उसकी विशेषताएं क्या हैं और क्या-क्या इनको जो है उपनाम दिए गए हैं, ठीक है। तो ये मैंने सब आपको क्लियर कर दिया डियर।
तो आपको कितनी अच्छी लगी है ये वीडियो आप ना प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और फिर हम नेक्स्ट क्लास में बाल्यावस्था के बारे में अच्छे से आपको समझाएंगे। आप अपने नोट्स क्रिएट कर सकते हो, ठीक है। और ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है, जो भी कुछ पूछना है आपको यहाँ आप मैसेज कर सकते हो, आपको रिप्लाई दिया जाएगा। तो कैसी लगी आपको ये वीडियो कमेंट में ज़रूर बताइएगा। So thanks for watching my video. Do like, share and subscribe my YouTube channel. Till then bye bye, रब राखा, जय भोलेनाथ।